इंडिया और New Zealand के बीच खेले जाने वाले पहले ओडी मुकाबले के लिए Team India के खिलाड़ी प्रैक्टिस करते हुए दिखे। वहीं अगर गेंदबाजी की बात करें तो Umran Milk प्रैक्टिस करते हुए नजर आए। वहीं आपको बता दें कि Umran Milk पहले ओडी मुकाबले में खेलते हुए नजर आएंगे। जिस तरह से उन्हें playing eleven में जगह मिल गई है, अब देखना है कि वह अपनी गेंदबाजी से किस तरह से New Zealand के खिलाड़ियों को परेशान करते हैं। वहीं Shikhar Dhawan ने अपने हाथों से Umran Milk कैप दी और फिर Team India के खिलाड़ी तालियां बजाते हुए दिखे। आपको क्या लगता है, जिस तरह Umran Milk को पहले ODI मुकाबले में New Zealand खिलाफ मौका मिला है, क्या वो इस मौके को बखूबी निभाएंगे और अपनी टीम को जीत दिलाएंगे? आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।